अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अफ़गानी chicken malai kofta की रेसिपी। सिल्की स्मूथ gravy वाले बहुत ही डिलीशियस ये कोफ्ते बनते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Afghani malai kofta बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया आधा किलो बोनलेस चिकन। आप चाहें तो मटन या बीफ भी ले सकते हैं। इसे हम ग्राइंडर के जार में डाल देंगे। फिर इसमें हम ऐड करेंगे दो ब्रेड के स्लाइसेस, दो हरी मिर्चें और एक छोटे साइज़ का प्याज। अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक टीस्पून चिली फ्लेक्स, एक टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर, एक टीस्पून चाट मसाला, आधा टीस्पून ज़ीरा, एक टीस्पून नमक और एक टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट। अब हमें इसे ग्राइंड करके एक स्मूथ मिक्सचर बना लेना है। तो ये देखिए हमारा मिक्सचर अब तैयार है। हाथों पर थोड़ा ऑयल अप्लाई करके थोड़ा पोर्शन लेकर हम इसके कोफ्ते बना लेंगे। देखिए इस तरह से। एक पैन में आधा कप ऑयल गरम करके हम कोफ्तों को तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लेंगे, जब तक इस पर एक अच्छा सा कलर ना आ जाए। ये देखिए, तो अब कोफ्तों को हम निकाल लेंगे। अब हम कोफ्तों की white gravy बनाने के लिए एक टेबलस्पून ऑयल गरम कर लेंगे। उसमें हम ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज रफली चॉप किए हुए और इसे हल्का सा एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। फिर इसमें हम ऐड कर देंगे दो हरी मिर्चें। आप चाहें तो तीन चार हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, जितना स्पाइसी आप खाना पसंद करते हो। और इसमें डाल देंगे दस से बारह काजू। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे एक कप पानी और इसे भी मिला लेंगे। अब इसे कवर करके हम चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे ताकि प्याज अच्छी तरह सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए पाँच मिनट हो गए, यहाँ प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। इसे ग्राइंड करके हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए जो ऑयल में हमने कोफ्ते फ्राई किए थे वही ऑयल अब हम यूज़ करेंगे। उसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक तेज़ पत्ता, एक दालचीनी, तीन हरी इलायची, चार से पाँच लौंग। इसे हम क्रैकल होने तक फ्राई करेंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे दो टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे हम एक से दो मिनट तक भून लेंगे। तो देखिए अदरक लहसुन यहाँ भून चुका है। इसमें हम डाल देंगे काजू और प्याज का पेस्ट और इसे हम तीन से चार मिनट तक भूनेंगे। मीडियम फ्लेम रखना है। भूनते हुए चार मिनट हो गए हैं। अब हम इसे ढककर लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए पाँच मिनट हो गए हैं। अब ढक्कन खोलते हैं। gravy अच्छे से अब पक चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे सौ ग्राम दही। दही को अच्छे से फेंट लेना है। दही में कोई लंप नहीं रहने चाहिए। इसे हम लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हाई फ्लेम करके दही को तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे।
तो देखिए, दही को भी हमने अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें सारे कोफ्ते ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। कोफ्ते हमने जब फ्राई किए थे तो ट्वेंटी परसेंट पक गए थे। अब कोफ्तों को और गलाने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे एक गिलास पानी और इसे कवर करके लो फ्लेम पर हम आठ से दस मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए, कोफ्तों को पकते हुए दस मिनट हो गए हैं। कोफ्ते अब अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड कर देंगे। आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून ज़ीरा पाउडर और आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे चार टेबलस्पून क्रीम। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम अवेलेबल नहीं है तो आप मलाई भी ऐड कर सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हम तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। फ्लेम लो ही रखना है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे तीन से चार हरी मिर्चें और कसूरी मेथी जिसे मैंने रोस्ट कर लिया था और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम कवर करके लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए, यहाँ पर हमारे बहुत ही डिलीशियस afghani malai kofte अभी रेडी नहीं है। इसमें हम हरा धनिया डालेंगे और एक और स्टेप अभी बाकी है जो फाइनल टच हम इसे देंगे, जिससे इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब इसे स्मोकी फ्लेवर देने के लिए एक एल्यूमिनियम फॉइल ले लेंगे। आप कटोरी भी ले सकते हैं स्टील की। इस पर हम एक कोयला रखेंगे और थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और इसे ढक देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। तो हमारे बहुत ही delicious super tasty chicken malai kofte अब रेडी हैं। आपको देखते ही पता चल रहा होगा कि gravy कितनी टेस्टी बनी है और कितनी सिल्की स्मूथ है। आप इसे दावत में बनाइए, पार्टी में बनाइए या ऐसे भी बनाइए, सबको बहुत पसंद आएंगे। और हाँ, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।